हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल दर टीचर जी में तो आज मैं आपके लिए लेकर आया है फ्रेंड्स प्री बियर्ड इंट्रेस एक्जाम से संबंदित महतपूर जानकारी ठीक है इसमें मैं आपको बताने वालों कि परिक्षा होगी या नहीं होग पॉसिबिलीटी कितनी है होने की और नहीं होने की और विशोई दैले वाले करमचारी उन्होंने क्या जवाब दिया है बीट के संबंद में इन सारी चीजों के उपर हम लोग बात करने वाले हैं तो आप इस वीडियो में आन्ट तक बने रहे हैं ताकि आपको पूरी जानक आपको बताने भी वाला हूं कि क्या करण के वज़े से एक्जाम नहीं हो पा रही है अगर एक्जाम नहीं होती है तो उससी स्थिति में क्या होगी इसके बारे में भी जानकारी उपलब्द कराऊंगा आपको ठीक है तो देखें फ्रेंट्स मोटा मोटा बात मैं बता दे त एक तारीक है तीन ठीक है तीन तारीक है दूसरी है दस और सत्रह और साथ में है चोवीश ठीक है यह हमारे सितंबर के क्या है सितंबर वाले संडे है ठीक है तो पॉस्तिबिलिटी मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि हमारा जो एक्जाम है वह या तो तीन तारीक हो सक सब्सक्राइब कंड़क्त है तो उसके कंड़क्त होने के लिए कम से कम एक शब्ता या फिर 15 दिन पहले नोटिफिकेशन जारी करना होता है कि आपका जो एक्जाम है वो इस तारिक को होने वाली है अभी मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आज की तारीक है 1 सितंबर है ना और यदि मैं 3 सितंबर की पॉसिबिलिटी जता था तो 3 सितंबर को तो एक्जाम होना पॉसिबल नजर नहीं आ रहा है पहली चीज दूसरी चीज अगर आज नोटिफिकेशन कहीं जारी कर दी जाती है तो मान के चलिए आपका एक्जाम जो हो 10 सितंबर को हो शकता है क्यों क्योंकि आज एक तारीक है और मान के चलिए आपको 8 दिन मिलने वाले क्योंकि 9 दिन आपका एक्जाम हो जाएगा ठीक तो एक पॉसिबिलिटी यह है कि 10 सितंबर को आपका एक्जाम हो अगर 10 सितंबर को एक्जाम नहीं होता है तो मान के सितंबर का एक डेट मिल जाए एक्जाम के लिए ठीक है और मैं possibility कोई बता रहो नहीं कि मैं fix बता रहो कि इसी तारीक को कि करके और यदि 17 को भी नहीं हो पाते तो मानके चलिए 24 सितंबर को को अ हम लोग एक मोटा मोटा मान के चलना है कि सितंबर में अगर एक्जाम कंड़क्ट कराना होगा विश्वी देलाइकों तो सितंबर के अंतिम सब्ताहत तक एक्जाम कराने के लिए उनके पास परियाप्त समय है ठीक है अगर माल लेते हैं अगर बाइद वे अगर अगर एक आमें मिलेगा कब मिलेगा ? एक मिलेगा हमें 1 अर्टक्टूबर को ओर एक मिलेगा हमें 8 अर्टक्टूबर को ठíक हैं ? तो यह डोणों संडिप हमें मिल जाएंगा लेकिन possibility यह रहेगी Friends की आपका जो exam है वो सितंबर महने में ही complete हो जाए ठीक है मुझे ऐसा लग रहा है अगर एक सब्ता पहले या फिर पंदर दिन पहले कहीं release किया जाता है notification तो मान के चलिए आपका exam जो है वो कब होगा 17 सितंबर को possible नजर आ रहा जादा ठीक है अगर पंदर दिन पहले जारी किया जाता है अगर एक सब्ता पहले जारी किया जाएगा तो मान के चलिए आपका exam जो है वो 10 सितंबर को ही जाएगा ऐसा मैं अनुमाल लगा रहा हूं ठीक है और एक चीज़ और बता देता हूं friends अगर 10 सितंबर को हो जाएगी तो क्या होगी अभी UPSC Mains का exam होने वाला है क्या होने आला UPSC Mains का भी exam होने वाला है कब से 15 सितंबर से ठीक है तो मान के चलिए 15 सितंबर के पहले पहले आपका जो exam है 10 सितंबर को वो complete हो जाए ठीक है अगर इसमें भी नहीं होता है तो मान के चलिए हम लोग 8 October तक का wait करेंगे ठीक 8 October त जाएगा और मैं ऐसा मानता हूं ठीक है क्योंकि अभी तक ऐसा हुआ है कि आपका जो exam है previous वाला इंट्रेंस exam बोत जून में जुलाई में और अधिक्तम अगस्त में गया है अगस्त और जैसे अंतीम हम लोग समय देखें तो सितंबर लास्ट सितंबर के पहले पहले मतलब स सितंबर के सुरुवात में exam हो चुका है पिछला जितना भी exam पिछला जितने बार भी exam हुआ है वह ठीक है तो इस बार भी मुझ यह मान के चल रहा हूं कि सितंबर के फ्रस्ट वीक में तो हो जाना चाहिए है ऐसा में माल रहूं क्योंग की इस बीच इस कोई भी तेवार निजर नहीं आरहे कुछ क्रिशनी य को साथ सितंबर को हमारा क्रिश्टन जनमास्ट में है तोहार से ने को मतलब कर्मान के चलिए ठीक है अगर इस डेट में नहीं होता तो सितंबर का जो आखरी शप्ता बच रहा है है ना चोबीस तारीक तो इस डेट में हम लोग अपना एक्जाम को होने की उम्मीद रख सकते हैं ठीक है अब देखे अभी क्या है रिसेंटली दो सितंबर को हमारे भारत देष्क रास्ट पती जी का विलाश्पूर आगमन हो रहा है ना तो अभी सारे जो कर्मचारी अधिकारी हैं सब उसी तैयारी में लगे हुआ है पूरे विश्विद्याला भी उसी तैयारी में लगा हुआ है तो तीन तारी को exam हो गया तागर राष्ट पती जी का दोरण नहीं हुआ रही था मान के चल रहे तो 3 तारी को आपका exam हो होगा एक्जाम के मामले में मैं आपको पॉसिबिलिटी ये बतारों फ्रेंट्स के आपका जो एक्जाम हो दस से सत्रह सितंबर दस या फिर सत्रह सितंबर को ज्यादा होने के चांसे से ठीक है देखो हमारे पास और कौन-कौन से अवकास अभी पढ़ना है यह मैं बता देता ह क्योंकि आउकास में भी एक्जाम कराया जा सकता है अगर विशुआ दयल singular किराना चाहे तो साथ सितंबर को क्या है कृष्णजलमास्ट मी जह ठीक है फिर अम और उन्नीस सितंबर को क्या है गडेश चतूरती है ठीक है तो यह गडेश चतूरती को तो तो सहदना हो हां ना 8 सितंबर को क्या है इद्म मिलादुन नभी है ठीक है तो और 2 अक्टूबर को हमारा क्या है गांधी जयनती है ठीक तो ये समान्य यो काश है फरंड तो समान्य यो काश में गौढर आउर्ड सायाक्षाम नहें तो आप और संडे को हम लोग देखेंगे 2 अक्टूबर और अपना 8 अक्टूबर आले को ठीक है अगर इसमें भी नहीं होता है तो मैं यह बताना चाहरा हूं कि आप लोगों का जो प्रवेश्च प्रक्त्रिया है वह मेरिट बेस के अधार पर हो जाएगी फिर जो आपका इस नातक मे जो अधिक्तम मेरिट प्राप्त किया रहे जो अधिक्तम अर्जित किया रहेगा उनको फिर उसी मेरिट के अधार पर मोका मिलेगा ठीक है और आप लोग इसी अधार पर कमेंट कर रहे थे कि इसी प्रस्ण को आप दोरा रहे थे कि एक्जाम कब होगा सर उसके बारे में जा कब गया था यह देखे में वैशवी दयला जब गया था तो उसके लिए माँ गया था है ना तो यह देखे माँ गया था Fronts व किष्वी दयला मेंills मैं अठ़एस अगास्ट को गया था ठीक है 28 अगस्त को जब गया तो वहां मैंने दो तीन जो कर्मचारी कारेरत हैं ठीक है उनसे बात की कि सर B8 के संबद में कुछ जानकारी उपलब देकराये करके ठीक है और हम लोग कोई जानकारी नहीं दे पाएंगे मैंने जब विश्चिदल की कर्मचारी है उनसे बात की कि सर B8 के संबद में कुछ जानकारी उपलब देकरा दिए ताकि तैयारी में जो लगे अभ्यर्थी उनको जानकारी पहुंचाई जा सके करके तो उन्होंने साब स आप कह दिया कि इसके बारे में भी कोई जानकारी उपलब्द नहीं है आप लगातार वेबसाइट पर विजिट करते रहे हैं आपको वहीं से जानकारी उपलब्द हो पाएगे करके तो यह था फ्रेंट्स मेरे हिसाब से मैंने आप लोगों को इस वीडियो में एक्जाम के बारे में सही चानकारी दिया है ऐसा लग रहे है मुझे यदि आप संतुस्ट होए होंगे तो अच्छी बात है अगर नहीं होए होंगे तो जो भी बाते रहेंगी मुझे कमेंट के मादम से जरूर बताने की कोशिश करियेगा ठीक है यदि आपको वीडियो पसंद आए प्रिवियेट से संबंदित या और जो भी एक्जाम से संबंदित वो आपको मिलती रहें ठीक है फ्रेंट्स तब तक के लिए धन्यवाद